पिछले क्लास में हम पढ़ चुके हैं कि गजाधर की जो पत्नी है, वह उनका उम्र हो चुका है और संसार का जो सारा दायित्व है उनके ऊपर है। काम करते करते बेचारी थक जाती है तो वह क्या है, अपने पति से जब कहती है अपने बारे में कि वह बहुत थक जाती है तो उनके पति जो हैं, वे कहते हैं, ठीक है, घर में तो बहू है, बेटी है तो ये काम जो है आपस में बांट लेने से क्या है तुम्हारा दायित्व घट जाएगा, तुम्हें थोड़ा आराम चैन मिल जाएगा। तो वह बहू को बुलाकर कह देते हैं कि सुबह का खाना वह बनाया करेगी और बेटी से कहते हैं कि शाम का खाना वह बनाएगी। दोनों नाराज़ हो जाते हैं क्योंकि वे लोग काम करना नहीं चाहते हैं। तो बहू ऐसा खाना बनाती है मतलब खाना वेस्टेज ही ज़्यादा होता है, वह किचन का दरवाज़ा खोल कर रखती है, जिससे क्या है, बिल्ली आकर खाना उड़ेल देती है। और यहाँ पे बसंती जो है अपना खाना ऐसा खाना बनाती है कि जानबूझकर खाना खराब बनाती है, जिससे उसे दोबारा कोई ना बोले कि खाना बनाने की का आग्रह करे। ठीक है तो वो ऐसा खाना बनाती है, सभी क्या है, खाना नहीं खाते और बोलते हैं, हमसे ये खाना नहीं खाया जाएगा। और बेचारी माँ को फिर से दोबारा क्या है, खाना बनाना पड़ता है। आगे हम पढ़ेंगे। बसंती तुनक कर बोली तो ना खाओ, कौन तुम्हारी खुशामद करता है? तो भैया जो है मतलब नरेंद्र जो है, वो खाना नहीं खाता और थाली खिसका देता है। बसंती को उठाकर माँ ने नरेंद्र को मनाया और अपने हाथ से कुछ बनाकर खिलाया। और फिर माँ क्या करती है, बस मतलब नरेंद्र के लिए फिर से खाना बनाती है। गजाधर बाबू ने बाद में पत्नी से कहा, इतनी बड़ी लड़की हो गई है और उसे खाना बनाने तक का शौर नहीं आया। तो वो तो क्या है, जानबूझकर ही ऐसा खाना पकाई थी जिससे कोई ना खाए, दोबारा उसे कोई ना बोले कि तुम खाना पकाओ। अरे आता सब कुछ है, करना नहीं चाहती। तो क्या है, माँ क्या कहती है कि बेटी को सब कुछ आता है, पर सिर्फ क्या है, वह करना नहीं चाहती, खाना बनाना नहीं चाहती, कोई दायित्व लेना नहीं चाहती है। पत्नी ने उत्तर दिया। अगली शाम माँ को रसोई में देख कपड़े बदलकर बसंती बाहर आई। अगली शाम को क्या है, जैसे ही देखा माँ किचन में घुस गई तो वह बहुत खुश होती है और रसोई से बाहर आ जाती है। तो बैठक में गजाधर बाबू ने टोक दिया, कहाँ जा रही हो? फिर क्या है, टोक ही देता, अरे भाई तू जा कहाँ रही है? पड़ोस में शीला के घर। तो कहती है मैं शीला के घर जा रही हूँ, पड़ोसी जो है शीला के घर जा रही हूँ। बसंती ने कहा कोई ज़रूरत नहीं। पिताजी बोलते कोई ज़रूरत नहीं है, अंदर जाकर बैठ, पढ़ाई कर, ठीक है, पढ़ाई करो, पढ़ाई वढ़ाई तो करती है नहीं, हमेशा घूमती रहती है। गजाधर बाबू ने बड़े कड़े स्वर में कहा, गुस्से से ही कहा। कुछ देर अनिश्चित खड़े रहकर बसंती अंदर चली गई। उसके बाद थोड़ी देर बाद क्या, बसंती घर के अंदर चली जाती है, गुस्सा हो जाती है। गजाधर बाबू रोज क्या है, शाम को टहलने जाया करते थे, तो लौट कर आकर पत्नी से कहते हैं, क्या कह दिया बसंती से? जैसे ही लौटे तो बीवी उनकी पत्नी बोल बैठे, तुमने बसंती से क्या कह दिया? शाम से क्या मुंह फुलाकर बैठी हुई है, खाना भी नहीं खाती है, ऐसा क्या तुमने कह दिया? गजाधर बाबू खिन हो आए, वे एकदम चुप हो जाते हैं। पत्नी की बात का उन्होंने कुछ उत्तर नहीं दिया। तो वे क्या करते, पत्नी की बात का कोई उत्तर ही नहीं देते। उन्होंने मन में निश्चय कर लिया कि बसंती की शादी जल्द कर देनी चाहिए। तो वे क्या निश्चय लेते, बसंती की अब शादी कर देनी चाहिए। उस दिन के बाद बसंती पिता से बची बची रहने लगी। अब क्या है, उस दिन से बसंती दूर दूर रहने लगी है। किससे? आना अपने पिता से। जाना होता तो पिछवाड़े से जाती। गजाधर बाबू ने दो एक बार पत्नी से पूछा तो उत्तर मिला, रूठी हुई है। तो क्या है, क्या उत्तर मिला कि बेटी रूठी हुई है। गजाधर बाबू को और रोष आया हुआ, तो अब वे और गुस्सा हो जाते हैं। लड़की के इतने मिजाज, ऐसी लड़की इसका इतना मिजाज, जाने को रोक दिया तो पिता से बोलेगी नहीं, पड़ोस के घर जाने से मना किया तो मुझसे ही नहीं बातें करेगी, ऐसा भी क्या मिजाज है। फिर उनकी पत्नी ने ही सूचना दी कि अमर अलग रहने को सोच रहा। फिर पत्नी क्या है, उन्होंने क्या सूचना दी कि अमर अभी हम लोगों से अलग रहना चाहता, वो अलग परिवार अपने पत्नी के साथ रहना चाहता है। क्यों? गजाधर बाबू ने चकित होकर पूछा। तो ये बात सुनते ही वे बोलते, क्यों भाई वो अलग क्यों रहना चाहती है? गजाधर बाबू को आ, समझ में नहीं आ रहा कि बात क्या है, आखिर वो बेटा अलग क्यों रहना चाहता है। पत्नी ने साफ साफ उत्तर नहीं दिया। अमर और उसकी बहू की शिकायतें बहुत थी। तो क्या कहा कि अमर और उसकी बहू को क्या है, हमारे साथ रहने में काफ़ी शिकायत है, आपसे बहुत शिकायतें हैं। उनका कहना था कि गजाधर बाबू हमेशा बैठक में ही पड़े रहते हैं। पहले क्या था, उनके दोस्त लोग आया करते थे, अब गजाधर बाबू बैठक में पड़े रहते हैं, अब तो कोई दोस्त आ नहीं सकता, उनको बुलाया नहीं जा रहा, जहाँ काफ़ी पार्टी होता था अब नहीं हो रहा है। कोई आने जाने वाला हो तो कहीं बिठाने की जगह नहीं, क्या है अगर कोई आए भी तो उन्हें बिठाए कहाँ, बैठना बिठाने का जगह नहीं मिल रहा है। अमर को सब अभी छोटा सा समझते थे और मौके बेमौके टोक देते थे। सभी सोचते थे भाई अमर छोटा है, अभी माता पिता के सामने तो क्या है, संतान हमेशा छोटे ही होते हैं, तो उसे टोक दिया करते थे, पर है तो बड़ा हो चुका है, शादी हो चुकी है, तो वो उसे अच्छा नहीं लगता था। बहू को काम करना पड़ता था और सास जब तक फूहड़पन पर ताने देती रहती थी। अब क्या है, बहू जो है हमेशा ताना देती रहती है। हमारे आने के पहले भी कभी ऐसी बात हुई थी? अब गजाधर बाबू को लगता है कि पता नहीं मेरे आने के कारण ऐसा हो रहा है, इसलिए वे पत्नी से पूछ बैठते हैं, क्या उनके आने के पहले भी ऐसी बात होती थी? गजाधर बाबू ने पूछा।
पत्नी ने सिर हिलाकर जताया कि नहीं। तो पत्नी क्या कहती है कि नहीं, आपके आने के पहले कभी भी ऐसा झमेला घर में नहीं होता था। पहले अमर घर का मालिक बनकर रहता था। कारण क्या था? क्योंकि पहले जो है अमर जो है वो घर का मालिक बना हुआ रहता था, जिसके कारण घर में कोई परेशानी नहीं होती थी। बहू को कोई रोक टोक ना थी। और फिर क्या है, बहू जब मर्जी इधर उधर जाया करती थी, दोस्त लोग आते थे, सहेलियां आते थे, तो उसमें उसको भी कोई रोक टोक नहीं थी। और अमर के दोस्तों का प्राय यही अड्डा जमा रहता था, उसके दोस्त लोग यहाँ आते थे, सभी बहुत मस्ती किया करते थे और बसंती तो बहुत खुश रहती थी। अंदर चाय नाश्ता तैयार होकर जाता रहता था। बसंती को क्या है वही अच्छा लगता था। तो बसंती को क्या है वही जीवन काफ़ी अच्छा लगता था, मौज मस्ती करना, ठीक है। गजाधर बाबू ने बहुत धीरे से कहा। तब गजाधर बाबू बोलते हैं, अमर से कहो जल्दबाजी की कोई ज़रूरत नहीं। कहते हैं कि अमर से कह दे कोई जल्दीबाजी नहीं है, कुछ दिन सोच ले, जाना ही है तो आराम से जाए। तो पत्नी सोच में पड़ जाती है। तो आशा करती हूँ यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। बाकी मैं आपको पाठ साथ में समझाऊंगी।